News11 के विशेष कार्यक्रम दावेदार में आपका स्वागत है। मैं हूं राजेश कुमार। आज हम एक ऐसे राजनीतिक व्यक्तित्व से आपकी मुलाकात कराने जा रहे हैं जो पूरे प्रदेश की कमान संभाल रहे हैं अपनी पार्टी की, और ये चुनाव भी लड़ते हैं, लड़ाते भी हैं और खुद भी चुनाव लड़ने की इच्छा रख रहे हैं। इस बार विधानसभा का चुनाव है, इनके मन में भी है कि विधानसभा चुनाव लड़ें, क्योंकि लोकसभा चुनाव ये हार चुके हैं। आप समझ गए होंगे हम आपकी मुलाकात किनसे कराने जा रहे हैं। जी हाँ, प्रदेश भाजपा के अध्यक्ष LaxmanGiluwa जी से। हम इनसे जानेंगे राजनीतिक सफर के बारे में और आगे की योजनाओं के। LaxmanGiluwa जी, News11 के खास कार्यक्रम में आपका स्वागत है।
चलिए, आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद।
हम आपसे जानना चाहेंगे कि पहले थोड़ा सा फ्लैशबैक जाएं आपके जीवन के आरंभिक चरण में, आप राजनीति में कैसे आए?
देखिए, हम लोग जब पढ़ रहे थे कॉलेज में तो अपना स्टूडेंट यूनियन था, उसी से चुनाव लड़ते लड़ते, हालांकि हालांकि हम प्रत्याशी नहीं बन पाए, जिन्होंने अध्यक्ष पद के उम्मीदवार थे और महासचिव के लिए कॉलेज में हम लोगों ने उसका काम किया, दीवार राइटिंग से लेकर के पैम्पलेट बांटना। इसके बाद फिर आगे फिर दो हज़ार उन्नीस सौ नब्बे में पढ़ाई समाप्त होने के बाद भारतीय जनता पार्टी की सदस्यता मैंने सीधे ग्रहण किया। सदस्यता ग्रहण करने के बाद पाँच वर्षों तक हम लोग ने सामाजिक क्षेत्र में, गांव क्षेत्र में हम लोगों ने काम किया भारतीय जनता पार्टी का। उस समय गांव देहात के क्षेत्र में भारतीय जनता पार्टी का बहुत कम कार्यकर्ता मिलते थे। कम, कम कार्यकर्ता मिलने की वजह से जो ग्रामीण क्षेत्र में पार्टी संगठन को जो मजबूती मिलनी चाहिए नहीं मिल पाता है। संगठन को यह उम्मीद जगा उस समय कि भारतीय जनता पार्टी में LaxmanGiluwa जैसा आदिवासी लीडर को यदि हम लोग ले लेते हैं तो आदिवासी बहुल क्षेत्र भी है, साथ साथ ग्रामीण क्षेत्र भी है। ग्रामीण क्षेत्र में भी एक अच्छा खासा पकड़ भारतीय जनता पार्टी को हो जाएगा। उस समय हमारे आदरणीय हमारे नेता थे रुद्र प्रताप सारंगी जी, वनांचल प्रदेश का एक लीडर भी थे। उस समय बिहार राज्य में हम सब लोग थे, बिहार राज्य के एक कदावर नेता माने जाते थे, खास करके इस बेल्ट वनांचल क्षेत्र में तो उसकी नाम बहुत ऊंचा और बहुत नाम इस क्षेत्र में उसका, राजनीतिक क्षेत्र में रहता है। सब लोग उसको।
ये कौन सा काल था?
ये काल था नब्बे से लेकर के पंचानवे के बीच में। हम लोकल भाषा में, कोल्हान की भाषा में उसको भीष्म पितामह तक कहते थे। यानी उस समय हम वनांचल अलग राज्य हो, इस दिशा में काफ़ी आंदोलन हुआ करता था। कई बार हम लोग ने पटना आने का भी काम किया, रांची में भी कई आंदोलन हुए। हमारे लीडर स्वर्गीय आज के दिन में हमारे बीच में नहीं रहे, स्वर्गीय रुद्र प्रताप षाड़ंगी जी थे। इसके बाद कैलाशपति मिश्र जी, अनेकों अनेक लीडर आ, के साथ हमने काम किया है। इसके बाद काम करते करते संगठन को यह विश्वास हुआ, भारतीय जनता पार्टी को यह विश्वास हुआ कि उन्नीस सौ पंचानवे में पहली बार भारतीय जनता पार्टी ने चक्रधरपुर विधानसभा क्षेत्र से LaxmanGiluwa को पार्टी का प्रत्याशी बनाया। पहला प्रत्याशी भारतीय जनता पार्टी का पहला ही चुनाव में हम चक्रधरपुर विधानसभा सीट भारतीय जनता पार्टी को हमने विजय दिलाया, भारतीय जनता पार्टी चुनाव जीता और जनप्रतिनिधि के रूप में LaxmanGiluwa की शुरुआत वहाँ से हो जाती है उन्नीस सौ पंचानवे से।
अच्छा, ये अब बताया जाता है कि लोग कहते हैं आप बड़े दबंग थे अपने क्षेत्र में।
<laughs> सामाजिक क्षेत्र में गरीब गुरुआ इत्यादि लोगों को सुविधा देने के लिए उनकी लड़ाइयाँ हम लड़ते थे। इसमें दबंग कहाँ से आ गई भाई? मैं तो एक समाज सेवा के रूप में, गरीबों का सेवा के रूप में हम काम करते थे। अब नजरिया अपना अपना है लोगों का। मैं तो एक समाज सेवी था, समाज के अंतिम पंक्ति पर खड़ा हुआ व्यक्ति जो गरीब है उसका सेवा करते थे।
विधान आप विधानसभा में भी प्रतिनिधित्व किया अपने क्षेत्र का और संसद में भी आप, आप पहुँचे, तो दोनों की भूमिका कैसी लगी?
हमारा हम हाँ, लक्ष्मण हमको तो बहुत खुशनसीब है कि उन्नीस सौ पंचानवे में बिहार विधानसभा का सदस्य बनने के बाद एमएलए रहते हुए उन्नीस सौ निन्यानवे में सिंहभूम लोकसभा सीट के लिए उम्मीदवार घोषित किया और हमने पुराने जितने भी रिकॉर्ड था जीत का सिंहभूम लोकसभा क्षेत्र का, मैं सारा रिकॉर्ड को उस समय भी तोड़ दिया। यानी एमएलए रहते हुए लोकसभा का टिकट दिया, हमने ऐतिहासिक मतों से सिंहभूम लोकसभा सीट पर विजय प्राप्त किया भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी के रूप में। इसके बाद वहाँ से फिर आगे हम लोग बढ़ते हैं। इसके बाद फिर हम झारखंड विधानसभा के मेंबर भी रहे 2009 से लेकर के आपका 14 तक। लेकिन फिर दोबारा 14 में फिर से राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने लोकसभा के लिए टिकट हमको मिला। फिर 2014 में भी ऐतिहासिक वोट से हमने सिंहभूम लोकसभा लोकसभा सीट पर विजय प्राप्त किया।
तो ये आपका जो राजनीतिक सफ़र रहा, इसमें आपको लगा कि पार्टी का नाम या व्यक्तिगत काम, ये दोनों काम आया?
नहीं, इसमें निश्चित रूप से सबसे सबसे पहले तो पार्टी का काम, पार्टी का, चूँकि मैं पार्टी का प्रत्याशी होने के नाते पार्टी का अपना एक अस्तित्व है, अपना एक जनाधार है क्षेत्र में। जैसे हम लोग करते हैं भारतीय जनसंघ के समय से लेकर के भारतीय जनता पार्टी तक, कोल्हान और खास करके सिंहभूम में काफ़ी पकड़ था भारतीय जनसंघ का भी और भारतीय जनता पार्टी का भी। इसीलिए मुझे लगता है कि श्रेय भारतीय जनता पार्टी को जाता है यहाँ तक LaxmanGiluwa को पहुँचाने में।
आप प्रदेश अध्यक्ष के रूप में हैं अभी, अब 2019 में लोकसभा चुनाव का जो प्रदर्शन रहा, इसका क्रेडिट भी आपको जाता है, लेकिन आप खुद ही सीट हार गए।
नहीं, देखिए उसमें क्या है ना, कोल्हान इन पाँच वर्षों में आदरणीय मोदी जी के नेतृत्व में अनेकों अनेक काम, अनेकों अनेक योजना जमीन पर दिखाई पड़ता है। राज्य सरकार की भी योजना अनेकों अनेक है, जो भी सीधा जनता को लाभ मिल रहा है। जब हमारा जो नारा है अंत्योदय, अंतिम व्यक्ति यानी अंतिम समाज का अंतिम पंक्ति पर खड़ा हुआ व्यक्ति का विकास करना, सारा काम भारतीय जनता पार्टी की, चाहे केंद्र की सरकार हो चाहे राज्य की सरकार हो, दोनों सरकारें कर रही। इसके बावजूद भी हमारा पूरी तरह से आदिवासी बहुल क्षेत्र है, मणकी मुंडा का एक व्यवस्था वहाँ चलता है। अब की बार वहाँ की जो प्रत्याशी श्रीमती गीता कोड़ा थी, उन्होंने एक पर्चा बांट करके बोला कि हमारी सरकार बनेगी और हम जीतेंगे तो बहत्तर हजार रुपया सालाना किसानों को देंगे। और दूसरा बोला कि यदि भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनती है तो हम सब आदिवासियों की जमीन को छीन लेगा। इस तरह का गुमराह बरगला करके वोट लेने का काम कांग्रेस के प्रत्याशी ने किया है और वहाँ की जनता को एक प्रकार से छला है, ठगा है, गुमराह किया है और लोगों को छला है। इसके वजह से उसकी जीत हुई है। लेकिन <clears throat> मैं मानता हूँ कि LaxmanGiluwa जरूर चुनाव हारा है, लेकिन मैदान नहीं आ रहा है। आज भी यदि कोई जगह हम उसके साथ बैठेंगे तो ज़्यादा समर्थन LaxmanGiluwa को ही मिलेगा और भारतीय जनता पार्टी को ही मिलेगा, मैं ऐसा मानता हूँ और ये सत्य बात है।
अभी लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक, LaxmanGiluwa जी से आगे भी बात होगी और कहीं जाइएगा नहीं, देखते रहिए हमारा विशेष कार्यक्रम दावेदार। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे विशेष कार्यक्रम दावेदार में। बात हो रही थी झारखंड भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष पूर्व सांसद LaxmanGiluwa जी से। हम आगे भी उनसे बात करेंगे। गिलुवा जी, ये बताइए कि 2019 में जो लोकसभा का चुनाव हुआ, प्रदर्शन आपका कमोबेश अच्छा रहा, आ, इसके पीछे क्या कारण थे?
2019 की लोकसभा चुनाव भारतीय जनता पार्टी ने नारा दिया था कि झारखंड प्रदेश में लोकसभा की चौदह सीटें हैं। हम चौदह के चौदह सीट पर जीतेंगे, भारतीय जनता पार्टी एनडीए जीतेगी। लेकिन राज्य की जनता ने भारतीय जनता पार्टी और एनडीए को बहुत ज़्यादा आशीर्वाद दिया और परिणाम हुआ कि हम चौदह में से बारह लोकसभा सीट पर जीत पाए। बहुत अच्छी बात है। 2014 के भी यदि परिणाम को देखेंगे तो हम चौदह में से बारह जीते हैं, दोबारा उसको हमने रिपीट किया है। हम यह कहने चाहते हैं कि 2014 से लेकर के 2019 यह जो पाँच वर्ष का कार्यकाल रहा है केंद्र सरकार की, उपलब्धियों से भरा रहा है। चाहे गरीबों का प्रधानमंत्री आवास योजना हो, उसके पीछे सरकार की मंशा यह है कि देश में जितने भी हमारा गरीब हैं, हम उसको 2022 तक पक्का मकान बना करके देंगे। दो कमरा का देंगे, शौचालय भी रहेगा, किचन रूम भी रहेंगे। यानी जो एक घर में जो सुविधाएँ मिलनी चाहिए, प्रधानमंत्री आवास योजना में भी वही सुविधाएँ हैं। उसके साथ अनेकों अनेक योजनाएँ हैं। प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना है। झारखंड प्रदेश जंगल और पहाड़ पर्दों का यह राज्य है, प्रदेश है। आदिवासी बहुल क्षेत्र भी है, जिसको हम आदिवासी राज्य भी कह सकते हैं एक प्रकार से। यहाँ यहाँ के खास करके ग्रामीण क्षेत्र के महिलाएँ, माता और बहनें, चाहे वह लकड़ी से खाना बनाना, गोइठा से खाना बनाना, या फिर कोयले के चूर्ण से खाना बनाना, बनाते समय कई प्रकार की बीमारियाँ महिला और माता बहनों में होती हैं उनकी धुआँ के कारण से। आदरणीय नरेंद्र मोदी जी ने देश के लोकप्रिय प्रधानमंत्री जी का एक योजना बना, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना। इस योजना से आप समय पर खाना बना करके परिवार को खिलाना और खाना बनाते समय आपकी समय की भी काफ़ी बचत है, जिसके कारण से ग्रामीण क्षेत्र में रहने वाले सभी लोगों को खास करके इस योजना से काफ़ी लोग प्रभावित हुए। यह भी एक पार्ट है आयुष्मान भारत योजना।
कई योजनाएँ हैं जिसके कारण से आपका
आज इतनी केंद्र सरकार की इतनी ज़्यादा लाभकारी योजना है, गरीब कल्याण की योजना है, उससे प्रभावित होकर के, उससे लाभ लेकर के दोबारा से भारतीय जनता पार्टी की सरकार को इस झारखंड प्रदेश के जनता ने आशीर्वाद दे के बनाया है।
अच्छा, ये गिलुवा जी, इतनी योजनाएँ चली, इतने कार्यक्रम हुए केंद्र सरकार के, राज्य सरकार के, लेकिन आपका जो ऑब्जर्वेशन है कि आपकी जो हार हो गई वो अफवाह के कारण, एक षड्यंत्र के तरह, एक साजिश के तहत, ये आप मानते हैं कि कांग्रेस, हाँ आप ये मानते हैं, तो क्या वहाँ की जनता आप इस बात की में आ गई कि जो अफवाह फैलाई जा रही है उस कारण से आपको वोट, आपको नकार दिया?
मैं इसको देखिए, मैं आपको बता दूँ, <clears throat> सिंहभूम लोकसभा क्षेत्र में देश के लोकप्रिय प्रधानमंत्री जी का बहुत बड़ा सभा हुई टाटा कॉलेज के मैदान में। मुझे लगता है कि साठ सत्तर हजार से एक लाख के लगभग ऐसा भीड़ लोगों का मानना है और मीडिया के लोगों का भी ऐसा मानना है। इतनी बड़ी सभा हो जाने के बाद सभी कार्यकर्ताओं में एक विश्वास जग गया था, विश्वास हो गया था कि अब की बार सिंहभूम लोकसभा सीट को हम एक से डेढ़ लाख के अंतर से जीतेंगे। लेकिन इन वक्त पर दो दिन बाकी था तो हमारा वहां पर मुंडा मणकी एक प्रथा है, बरसों से चलता हुआ आ रहा है। मुंडा मणकी गांव के मालिक होते हैं, कोई भी गांव का मालिक मुंडा होता है, उसके ऊपर मणकी होता है। उन लोगों को गलत कन्विंसिंग हो गया कांग्रेसियों के तरफ से, श्रीमती गीता कोड़ा एंड टीम की तरफ से कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनती है, नरेंद्र मोदी की सरकार बनती है, तो हम आदिवासियों का और मूलवासियों की जमीन जो है उसको छीना जाएगा, हड़पा जाएगा। इस तरह का दुष्प्रचार चुनाव के ठीक पहले सिंहभूम लोकसभा क्षेत्र में होने के कारण से और आदिवासियों के बीच में होने के कारण से इसकी नुकसान भारतीय जनता पार्टी और LaxmanGiluwa को उठाना पड़ा।
अच्छा, ये गिलुवा जी, ये भी बात चर्चा में थी, चूँकि गीता कोड़ा वो एनडीए को समर्थन देती आ रही थी राज्यसभा चुनाव में भी और सदन में भी कई महत्वपूर्ण विषय पर, लेकिन आ, वो बीजेपी में शामिल होना चाहती थी, लेकिन आपने शायद आ, कोई वीटो लगा दिया था कि वो ना आए।
नहीं नहीं नहीं, देखिए यह बात ऐसा है, हमसे निश्चित रूप से श्रीमती गीता कोड़ा मिली थी पार्टी में ज्वाइन करने के विषय को लेकर, आदरणीय मुख्यमंत्री जी से भी उनकी मुलाकात हुई है। लेकिन उनके पीछे उनके जो पतिदेव की जो बैकग्राउंड है, दागदार बैकग्राउंड, आज भी कई केसेस उसके ऊपर है। ग्रामीण विद्युतीकरण के केसेस या अन्य केसेस को लेकर के लोग वहाँ कहते हैं, मुद्दा भी आया था कि भाई चार हजार करोड़ उनके ऊपर इस तरह का आरोप लगा है कि गबन किया है, भ्रष्टाचार में लिप्त है। देखिए, भारतीय जनता पार्टी एक साफ सुथरा राजनीतिक दल है। ऐसे लोगों का भारतीय जनता पार्टी में लाना, सब लोग विचार करने के बाद हम लोग ने उसको भारतीय जनता पार्टी में ज्वाइन नहीं कराया। गीता कोड़ा को ज्वाइन कराने से भी कहीं ना कहीं दाग उनका पति का पार्टी में जरूर लगता।
लेकिन आप लोग जो राज्यसभा चुनाव में उनसे समर्थन लेते रहे तो ये उस समय ये बात भूल गए, लेकिन आप शायद ये पार्टी के अंदर हो रहा था कि आपका टिकट कैसे काटा जाए, चूंकि अध्यक्ष का टिकट कैसे, वो टिकट की शर्त पे आना चाहती थी, ये सच्चाई है?
नहीं, देखिए, देखिए प्रदेश अध्यक्ष की टिकट, देखिए काटना नहीं काटना दूसरी बात है। हमने देखिए सबसे पहला फ़ेज़ में हमसे भी मुलाकात उन्होंने की है, माननीय मुख्यमंत्री जी से मुलाकात हुआ। हम लोगों ने आपस में चर्चाएँ भी की कि ज्वाइन करा करा, कराएँ या ना कराएँ। तो हम लोगों ने प्रदेश से में बातचीत करके केंद्रीय नेतृत्व के समक्ष इस बात को हम लोगों ने कहा है। तो फिर केंद्रीय नेतृत्व ने फिर इस तरह का कुछ आदेश नहीं हुआ। तो हम लोग बोले कि शायद इस वक्त या इतनी जल्दी में उसको पार्टी में शामिल करना हो सकता है अच्छा नहीं है पार्टी के सेहत के लिए, इसीलिए हम लोगों ने जल्दीबाजी में उसको ज्वाइन नहीं कराया।
LaxmanGiluwa जी से आप आगे भी बात होगी, आगे की योजनाओं के संबंध में हम उनसे जानेंगे कि क्या आगे की उनकी योजना है, विधायक का चुनाव लड़ना चाहते हैं या फिर पार्टी के स्तर पर संगठन में कुछ काम करना। अभी एक ब्रेक का समय है, अभी लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक, कहीं जाइएगा नहीं, आप देखते रहिए दावेदार। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा विशेष कार्यक्रम दावेदार। बात हो रही है प्रदेश अध्यक्ष भारतीय जनता पार्टी के LaxmanGiluwa जी से। हम इनसे आगे की योजनाओं के बारे में जानेंगे। गिलुआ जी, लोकसभा चुनाव तो हार गए, खैर जनता जिसे पसंद करती है, ये लोकतंत्र है, आ, कभी आपको आशीर्वाद मिला था, आज किसी और को, लेकिन आगे की क्या योजना है?
मैं जरा इस बात को स्पष्ट कर दूँ। 2014 में श्रीमती गीता कोड़ा को हमने यानी भारतीय जनता पार्टी LaxmanGiluwa ने नब्बे हजार से भी कई ज़्यादा मतों से हराया था। मुझे लगता है कि चुनाव में हार और जीत लगा रहता है। फिर दूसरा 2019 में जब लोकसभा का चुनाव हुआ तो उससे कम मतों से हमको हराया, मैं इसको स्वीकार करता हूँ। लेकिन आने वाले दिनों में भारतीय जनता पार्टी का संगठन कोल्हान के साथ साथ पूरा झारखंड प्रदेश में बहुत मजबूत है और मुझे लगता है हमारा जो लक्ष्य है, जो केंद्रीय नेतृत्व ने हम सब लोग को लक्ष्य दिया है, पैंसठ पार यानी सिक्सटी फाइव प्लस, इस योजना के तहत भारतीय जनता पार्टी झारखंड प्रदेश संगठन काम कर रही है। अपने पास कई कार्यक्रम अभी है और हम लोगों ने शुरुआत भी किया है। इसीलिए मुझे लगता है कि आने वाले दिनों में हमारे लिए तो पैंसठ प्लस है, एक एक विधानसभा महत्वपूर्ण है। हम कोशिश हमारा यह रहेगा कि एक एक सीट को हम जीत करके पैंसठ से प्लस करें।
देखिए, आपके ऊपर बड़ी जिम्मेवारी है, लोकसभा चुनाव की जिम्मेवारी तो आपने निभा ली जैसी भी है, और अभी प्रदेश का चुनाव है। अब चुनाव में कितना समय है आपको भी पता है कि दो राज्यों के चुनाव के तारीखों की घोषणा हो चुकी है, तो अब झारखंड की ही बारी है। एक माह के बाद लगता है कि यहाँ आपको लगता है कि यहाँ पर जो इक्यासी विधानसभा सीटें हैं, आपने तय किया है, ने पार्टी ने तय किया है कि पैंसठ से अधिक सीटें जीतेंगे। आपके पास कौन सी जादू की छड़ी है जो कि आप ये आंकड़ा ले आएँगे?
देखिए, 2014 से इस राज्य में और इस देश में दो जगह भारतीय जनता पार्टी एनडीए की शासन है, सरकार है। यानी इसको हम कह सकते हैं कि डबल इंजन की सरकारें हैं आज के दिन में। केंद्र में आदरणीय नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में अनेक अनेक योजना, गरीब कल्याण की योजना, ठीक उसी प्रकार राज्य में भी आदरणीय मुख्यमंत्री रघुवर दास जी के नेतृत्व में अनेकों अनेक योजनाएँ चल रहा है, जिससे इस राज्य की जनता को सीधा सीधा लाभ मिल रहा है। जैसे मैं बताता हूँ, सबसे पहले तो महिलाओं को सम्मान। भारत के कोई भी स्टेट में, कोई भी राज्य में एक रुपया मात्र से पचास लाख रुपया तक की संपत्ति की रजिस्ट्री नहीं होती है। एक प्रकार से महिलाओं का जो रुझान है या महिलाओं का जो पसंदीदा है, सबसे पहला भारतीय जनता पार्टी है। दूसरा, आयुष्मान भारत योजना, राज्य सरकार और केंद्र सरकार की संयुक्त प्रयास से एक 108 एंबुलेंस, ये बहुत बड़ा कारगर साबित हो रहा है आज के दिन में, चाहे गाँव में हो चाहे शहर में हो, खास करके गरीबों को। इसके बाद मुख्यमंत्री कृषि आशीर्वाद योजना किसानों के लिए, फिर प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना। देखिए, कल तक हम लोग पार्लियामेंट में बहस करते थे, विधानसभा के अंदर भी इस बात की चर्चा होती है कि भाई आज जब पार्लियामेंट में चर्चा होती है तो आज लोग बोलते हैं कि नहीं, किसान आत्महत्या कर लिया है मध्य प्रदेश में, कभी महाराष्ट्र में, कभी बिहार में, तो कभी कहीं, यानी अनेकों जगहों पर इस तरह की चर्चाएँ आती है और पार्लियामेंट के अंदर इस पॉइंट्स को लेकर, इस बात को लेकर के स्पेशल डिबेट भी होता था, विचार विमर्श होता था, वाद विवाद होता था। लेकिन अब मुझे लगता है कि यह योजना देश में शुरू हो जाने के बाद कहीं से भी किसानों की आत्महत्या की सूचनाएँ हमको तो नहीं मिला है, ना राज्य से मिला है ना केंद्र से मिल रहा है। यानी कि भारत भर के किसी भी राज्यों से इस प्रकार की सूचना अब तक नहीं प्राप्त हुआ है। कहने का अर्थ यह है कि यह योजना बड़ा कारगर है और लाभकारी है किसानों के लिए। इस तरह से कई योजनाएँ हैं। मुख्यमंत्री सुकन्या योजना, आप माताजी बेटी को जन्म देंगी तो जन्म होते के साथ उनके खाता में पाँच हजार, पहला क्लास में नामांकन लेगी बेटी तब पाँच हजार, इस तरह का बारहवीं क्लास तक पढ़ने में उसको चालीस हजार रुपया की सहायता। और ठीक है, आगे पढ़ना नहीं चाहेंगे और उम्र हो जाएगा अठारह से पार, तो माँ बाप का खुशी होगी तो शादी देना चाहता है, चाहती है, तो भाई तीस हजार मुख्यमंत्री कन्यादान योजना से इतनी बड़ी सुविधाएँ यह झारखंड प्रदेश की सरकार दे रही है। इसके साथ अनेकों अनेक हैं, अनेकों अनेक योजना। इसीलिए केंद्र सरकार राज्य सरकार की इतनी सारी योजनाओं से लाभ जनता को सीधा मिल रहा है। डबल इंजन की सरकार है, राज्य में भारतीय जनता पार्टी, केंद्र में भारतीय जनता पार्टी। इसीलिए मुझे विश्वास है कि इतनी योजना गरीब कल्याण की योजना देश के अंदर में, राज्य के अंदर में चल रहा है। निश्चित रूप से अनेक अनेक लाभार्थी को इसका लाभ मिल रहा है। इसीलिए मैं समझता हूँ कि हमारा जो पैंसठ पार है, हमारा जो लक्ष्य, निश्चित रूप से उसको हम पूरा करें।
अच्छा, ये बताइए कि इस बार आप संकेत दे रहे हैं कि विधानसभा का चुनाव लड़ेंगे आप अब चक्रधरपुर विधानसभा क्षेत्र से, क्या ये सच है?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी में एक हम लोग का एक सिस्टम है, एक प्रक्रिया है। हम राज्य से सभी प्रत्याशियों की नामों की अनुशंसा करते हैं। यहाँ पर राज्य में चुनाव समिति बना है, चुनाव समिति अनुशंसा करता है, सहमति प्रदान करके हम अनुशंसा करके केंद्र को भेजते हैं। अंततः टिकट देने की बात केंद्रीय चुनाव समिति के ऊपर ही रहता है। लेकिन हम लोग कार्यकर्ता होने के नाते चुनाव लड़ना तो सभी लोग चाहता है। और यदि नहीं, केंद्रीय नेतृत्व यदि कहेंगे चुनाव लड़ने के तो LaxmanGiluwa निश्चित रूप से लड़ेंगे।
आपकी चाहत हम जानना चाहते हैं। आप चक्रधरपुर विधानसभा क्षेत्र में पूरा कार्यक्रम दे रहे हैं, समय दे रहे हैं, इससे एक अनुमान लगाया जा रहा है, कयास लगाया जा रहा है कि आप पूरे दिल से इच्छुक हैं कि इस बार विधानसभा चुनाव में आप उतरें और जीतने की का प्रयास करें।
देखिए, हमारा तो पूरा कोल्हान में हम घूम रहे हैं। कोल्हान में हमारा चौदह विधानसभा की सीटें हैं। 2000 में हमने 10 विधानसभा सीट पर विजय प्राप्त किया था। अब की बार भी 2019 के विधानसभा चुनाव में हम 14 में से 14 विधानसभा सीट कोल्हान का जीतना चाहते हैं। उस तर्ज पर हम वहां काम कर रहे हैं।
नहीं, आप अपनी सीट के बारे में हम आपसे जानना चाह रहे हैं कि आपकी चाहत क्या है?
अरे हमने तो 14 बोल दिया।
आपको तो सभी को लड़ाना है।
हमको हमको सभी सीटों पर भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी को लड़ाना है। केंद्र LaxmanGiluwa को चुनाव लड़ने के लिए अधिकृत करेंगे तो निश्चित रूप से चक्रधरपुर विधानसभा क्षेत्र से चुनाव में लड़ूँगा।
आप आश्वासन दीजिए चक्रधरपुर की जनता को कि मैं विधानसभा में आऊँगा तो मैं कुछ ऐसा करूँगा जो अब तक नहीं, तभी तो जनता देखेगी इस कार्यक्रम के माध्यम से। आप बताइए।
देखिए, मैं स्पष्ट करना चाहता हूँ, सिर्फ केंद्र का एक आदेश हो, पार्टी प्रत्याशी बनाएँगे तो निश्चित रूप से ये आश्वासन करता, कर, करना चाहते हैं, विश्वास दिलाना चाहते हैं चक्रधरपुर विधानसभा क्षेत्र की जनता को कि वहाँ की तस्वीर और तकदीर इन पाँच वर्षों में जरूर बदलेगी और अधिकतर लोगों को हम रोजगार से भी जोड़ेंगे। रोड रास्ता तो अलग चीज़ है, लेकिन वहाँ बेरोजगार जो पलायन की भी एक समस्या है, लेकिन राज्य के लोकप्रिय मुख्यमंत्री ने काफ़ी प्रयास किया है। लेकिन चुनाव के बाद भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनेगी यह निश्चित है। चक्रधरपुर विधानसभा क्षेत्र के जनता को भी सारी सुविधाएँ मिलेगी, मैं ऐसा आश्वस्त करना चाहता हूँ।
अच्छा, ये बताइए कि घर घर रघुवर, आपके घर में भी रघुवर?
भारतीय जनता पार्टी प्रदेश पदाधिकारियों की एक बैठक संपन्न हुई थी अपना प्रदेश मुख्यालय में। तो हम लोग ने योजना का नाम, कार्यक्रम का नाम ये सारे तय कर रहे थे। सभी लोगों की राय बनी, क्योंकि राज्य के मुख्यमंत्री, लोकप्रिय मुख्यमंत्री रघुवर दास जी हैं, तो क्यों ना घर घर रघुवर अभियान या घर घर रघुवर के पांव, इस अभियान का नाम, इस कार्यक्रम का नाम रखें। तो उसी वही एक कार्यक्रम है, उसके लिए राज्य सरकार और केंद्र सरकार का हम लोग हैंडबिल छाप रहे हैं और घर घर जा कर के केंद्र सरकार, राज्य सरकार की योजनाओं को पहुंचाने का काम कर रहे हैं, जानकारी देने का काम कर रहे हैं।
तो चुनाव में चुनाव में रघुवर जी ही एकमात्र चेहरा होंगे?
यही है इसके नहीं, देखिए, राष्ट्रीय अध्यक्ष जी का प्रवास हुआ था जन आशीर्वाद यात्रा के तहत। उन्होंने इशारा किया है राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने कि चुनाव में चेहरा रघुवर दास जी रहेंगे। देखिए, जो भी हो, झारखंड प्रदेश के लीडर तो रघुवर दास जी आई हैं, आदरणीय मुख्यमंत्री हैं। पर केंद्र केंद्र की ओर से जिस तरह से एक निर्देश होगा, हम उसको हंड्रेड परसेंट, उसको शत प्रतिशत हम अनुपालन करेंगे। ऐसा भी चेहरा रघुवर जी होगा, सारा प्रदेश के पदाधिकारी रघुवर रघुवर जी के रघुवर जी को सामने कर रखे, इसलिए इसमें निश्चित रूप से उनका चेहरा सामने रहेगा।
तो ये थे एक बड़े दावेदार जो खुद भी चुनाव लड़ सकते हैं अगर पार्टी ने इन्हें टिकट दिया तो, लेकिन इनका एक बड़ा दायित्व यह है कि ये प्रदेश में जो चुनाव होंगे विधानसभा के, उसके लिए प्रत्याशियों को चुनाव लड़ाना बड़ा दायित्व है इनके ऊपर। और एक दावेदारी है इनकी कि वो इस बार पैंसठ से अधिक सीटें जिता कर दिखाएँगे, अपनी भी सीट जीतेंगे और अन्य प्रत्याशियों के भी सीट को जितवा कर रहेंगे। तो अगले एपिसोड में, यानी दावेदार के अगले एपिसोड में हम ऐसे ही किसी दावेदार राजनेता से आपकी मुलाकात कराएँगे और उनके बारे में विस्तार से जानेंगे। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, नमस्कार।